JW Means Examination में Grace Marks पाने का सबसे बड़ी अजुबार क्या हो सकते। तो दो section होते हैं section A और section B. Section A में अगर कोई भी ऐसा सवाल होता है जो की गलत आता है या उसके options गलत है तो कोई भी बच्चा जो examination दे रहा है, JW कहते है कि हर उस बच्चे को Grace Marks दिया जाएगा तो JW का board ये कहता है कि उसी बच्चे को Grace Marks दिये जाएगे जिस बच्चे न उस question को attempt किया है जो बच्चा उस question को attempt नहीं किया हो चाहे कारण जो भी हो उस स्थिती में उसे number भी दिये जाएगे तो अगली बार आप अगर कभी भी section भी के कोई question को attempt कर रहे हो और आपको लग रहा हो कि उस question सही नहीं है तो Grace Marks पाने के लिए उस question को attempt ज़रूर कीजेगा